बिग बॉस के घर का दूसरा हफता चालू हो चुका है और दूसरे हफते के शुरुवात में ही बिग बॉस ने सभी सदस्यों को दिया है एक लगजुरी बेज़ेट टास्क जिसमें हीतेन घर के राजा बने है और शिल्पा और आर्शी इन दोनों को घर की रानिया बना दिया गया है घर के बाकी के बच्चे सभी सदस्यों को उनकी प्रजा बना दिया गया है राजा और दोनों रानिया घर की सारी प्रजा से अपनी सेवा यानी की घर का पूरा काम करवा ले रहे हैं हम सबको पता है के सपना चौधरी और आर्शी खान इन दोनों के बीच में पहले ह रपते में ही कहा सुनी हो गई थी। लगजरी बजट टास्क की वज़े से आरशी खान बनी है घर की रानी और सपना बन गई है उनकी दासी। आरशी खान ने बदला लेने के लिए सपना चौधरी को अपने पैर दबाने के लिए कहा। पर जैसे ही सपना ने ये सुना उसने तुरंती उसको मना कर दिया और उसको इतना गुस्सा आया कि उसने टास्क बीच में ही छोड़ दिया। हितेन जो की इस टास्क में बने है राजा उन्होंने सपना चौधरी को रिक्वेस्ट की कि ये सिफेक टास्क है और उन्हें वो करना ही पड़ेगा। सपना ने भी हित अर्शी को मारने के लिए दोड़ी। उनको इतना गुस्सा आया था कि उन्होंने आर्शी को बेहुदा औरत ऐसे भी कहा। हाला कि सपना ने तो आर्शी खान को गंदे मुवाली दो कोड़ी की औरत ऐसा भी कहा था पर आखिरकार उन्होंने आर्शी के पैर दबाये पर ये टास करते वक्त वो हमें फूट फूट कर रोती हुई दिखाई दी और जिसकी वज़े से उनको घरवालों की सिंपती भी मिली आभी आगे देखना ये होगा कि इन दोनों के बीच की लड़ाई की सथ तक जाएगी आप सबको क्या लगता है कि आर्शी ने सपना के साथ जो किया वो सही था या गलत अपनी राह हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताईए और बिग बॉस के घर की जूड़ी हुई ऐसी ही एक्सक्लूजिव न्यूज के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए